नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ah study ias परिवार में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ah स्टडी पे मेंस प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जिसके अंदर हम डेली आप लोगों के लिए दो क्वेश्चन लेके आते हैं, उनके बारे में बात करते हैं कि कैसे उनको समझा जा सकता है। पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट के होते हैं। अब यहां से क्वेश्चन उठता है कि क्या एक ही सब्जेक्ट यहां पर कवर हो रहा है? नहीं। यदि आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो चारों जीएस पेपर का प्रत्येक सब्जेक्ट जो है उसका प्रत्येक टॉपिक यहां पर कवर होगा। कवर होने का मतलब क्या है, इससे क्या बेनिफिट होंगे, हमें इससे क्या बेनिफिट मिल सकते हैं, इस तरह की answer writing हमें क्या देगा और क्यों हमें ये मेंस प्रोग्राम हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन तो उठते हैं और जो कि जरूरी भी है। देखिए, जब आप किसी चीज की तैयारी करते हैं और कुछ चीज देखते हैं कि हाँ मैं यूट्यूब पे आया हूं और मुझे जो है तैयारी करनी है, अपनी प्रिपरेशन में क्या मेरे लिए अच्छा है, क्या मेरे लिए बुरा है, मेरे सिलेबस के अनुसार, मेरे एग्जाम पैटर्न के अनुसार क्या मेरी हेल्प करेगा, मेरी राह को कौन आसान बनाएगा और कौन जो है मेरे लिए जरूरी नहीं है, मुझे ये कैसे देखना है, ये चीज आनी चाहिए। आप व्यूज के आधार पर, अन्य चीजों के आधार पर यहां पर आएंगे और निकल जाएंगे तो वो तो चीज अच्छी नहीं है। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, जब आप देखते हैं कि हाँ ये मेरा सिलेबस है, ये मेरा एग्जाम पैटर्न है और इस लिहाज से जो मेन चीज मेरी answer writing है, यदि answer writing से संबंधित कोई क्लास मेरे सामने आती है तो वो मेरे लिए क्या कर रहा है और क्यों मेरे लिए जरूरी है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यदि आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो चारों जीएस पेपर के प्रत्येक सब्जेक्ट, और यदि आप किसी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट पीसीएस की, तो जैसे कि हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, प्रत्येक सब्जेक्ट को यहां पर कवर कराया जाता है। कैसे? आप सोचिएगा कि मान लीजिए कोई भी टॉपिक है, कोई भी किसी भी सब्जेक्ट का जो आपके सिलेबस के अंदर है, ठीक है, उसका कोई भी टॉपिक है, उस टॉपिक को आप सोचते हैं कि हाँ इसके ये ये आयाम यदि कवर हो जाएं और इन पे क्वेश्चंस क्रिएट हो जाए तो मुझे लगता है कि यदि इन इन आयामों को लेकर 10 क्वेश्चन यदि इस पे क्रिएट हो जाएं तो ये मेरा जो एक टॉपिक है ये अच्छे से कवर हो जाएगा, ताकि यहां से कुछ अन्य चीजें पूछी जाएंगी, कैसे भी क्वेश्चन पूछा जाए मेरे पास वो सभी पॉइंट होंगे, मुझे पता होगा कि इस टॉपिक से जब क्वेश्चन आता है तो उसकी शुरुआत, उसको कैसे लिखा जाता है, वे पॉइंट मेरे पास है तो मेरा आसान हो जाएगा। जब मैं मेंस लिख रहा हूं तो मेरा पेन नहीं रुकेगा, जो कि इंपॉर्टेंट है। यदि आप टेस्ट देते हैं, प्रॉपर टेस्ट देते हैं मेंस का, या फिर आप टाइमर लगा के जब answer writing करते हैं तो आपको पता होगा कि टाइम की वैल्यू क्या है और वहां पर प्रॉब्लम्स क्या-क्या आती हैं। जब आप लिख रहे होते हैं तो सामने क्या-क्या चीजें आती हैं कि हाँ ये चीजें, क्या होता है कि टाइम, टाइम की वैल्यू है आपके सामने कि मैं लिख नहीं पाता हूं, वो 7-8 मिनट में जो क्वेश्चन लिखना है उसको लिख नहीं पाता हूं, तो बहुत सारी चीजें जो है वो सामने आती है।
तो इन सभी का सोल्यूशन क्या है? अब आपके पास नॉलेज है, मान लीजिए किसी भी टॉपिक से संबंधित कोई क्वेश्चन आया है, उससे संबंधित नॉलेज तो है कि हाँ उस टॉपिक के बारे में आप जानते हैं, मगर प्रॉब्लम्स अन्य जगह भी आती है कि जानते हैं मगर जैसे जानते हैं वैसे लिख नहीं सकते। अब सोचना होगा कि इसकी पृष्ठभूमि कैसे बनाऊं, पॉइंट कैसे लिखूं, पता है किसके बारे में मगर पॉइंट के रूप में, क्योंकि वर्डिंग की एक लिमिट होती है। तो हर चीज सोच सोच के लिखोगे कि ये नहीं ये अच्छा है, ये नहीं ये, इसका प्रमाण भी देना, तो एक तो उतना अच्छा आंसर नहीं हो पाता है। देखिए नॉलेज थी आपके पास फिर भी एक अच्छा आंसर नहीं हुआ, टाइम के अंदर नहीं होगा, और टाइम के अंदर किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख पाओगे तो क्या होगा, क्वेश्चन छूटेंगे, क्वेश्चन छूटे तो फिर बाहर। तो हर चीज इंपॉर्टेंट है। व्यूज के आधार पर, किसी अन्य के आधार पर चीजों को जज ना करते हुए हम कहां पर बढ़ते हैं, अपने सिलेक्शन की ओर। हम क्या करते हैं, प्रत्येक सब्जेक्ट को कवर करते हैं। कैसे? क्योंकि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है भाई, आप आए हो तैयारी करने के लिए, किसी बाहर रह रहे हो या घर पे तैयारी कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो कि हाँ ये मेरा सिलेबस है और ये मेरा एग्जाम पैटर्न है, आंसर राइटिंग पर पकड़ होना पहला पॉइंट है कि भाई हाँ यदि उस चीज पे पकड़ है तो ही सिलेक्शन हो सकता है, ये बात तो क्लियर हो गई, ठीक है। अब आता क्या है कि आंसर राइटिंग पर चीजों को मैं अपने सारे सब्जेक्ट जो मेरा इतना बड़ा सिलेबस है उसको कवर कैसे करूं, क्योंकि वो चीज ऐसे पॉइंट टू पॉइंट चीजें होंगी तो हाँ चीजें आसान हो जाएगी, बस वही चीज मुझे करनी है, है ना। वो सब चीजें हो जाएंगी तो चीजें आसान होती चली जाएगी कि हाँ मेरे सारे सब्जेक्ट कैसे हैं, पॉइंट टू पॉइंट क्लियर है, प्रत्येक टॉपिक से मुझे क्वेश्चंस आए हुए हैं। एक टॉपिक है मान लीजिए मैंने इसको 10 वहां पर क्वेश्चन लिखे गए हैं, प्रत्येक टॉपिक से 10 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन जो उसके लिए इंपॉर्टेंट है, सारे पॉइंट्स मेरे पास है, तो आसान हो जाएगा उसको लिखना, है ना। तो बस वो ही यहां पर हो रहा है कि सारे सब्जेक्ट कवर हो रहे हैं। और हम क्या देखते हैं कि किसी क्वेश्चन को कितने अच्छे से प्रस्तुत किया जा सकता है, उसमें प्रवाह लाया जा सकता है, उसके पॉइंट को कैसे कवर किया जा सकता है, वो सारी चीजें, वो पॉइंट, वो टॉपिक, वो सब आपका कवर होगा। फॉलो चार्ट, डायग्राम, जहां पर जिस चीज की जरूरत है वो वहां पर बताया जाएगा। आइए बढ़ते हैं, क्वेश्चन चेक करते हैं कि आज हम economics की क्लास देखने वाले हैं। दो क्वेश्चन जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो देखने वाले हैं। क्वेश्चन पहला NITI Aayog से संबंधित है और दूसरा समावेशी विकास से संबंधित है, ठीक है। NITI Aayog डिमांड भी थी कि हाँ सर NITI Aayog पे क्वेश्चन जो है वो लेके आइए, NITI Aayog से संबंधित क्वेश्चन मुझे देखना है। तो NITI Aayog से संबंधित क्वेश्चन आपका आ गया है। जो आप कमेंट करते हैं तो हमें अच्छा भी लगता है। और क्या होता है कि आप कमेंट में पूछते हैं मेन से संबंधित जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है, जब आप पूछते हैं कि हाँ सर मेन से संबंधित मैं ये प्रॉब्लम्स फेस कर रहा हूं, तो हमें पता चलता है कि आप क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, तो उसका सोल्यूशन जो है अगली कुछ वीडियो में आ जाता है। आप कोई क्वेश्चन की डिमांड करते हो कि हाँ इस टॉपिक से संबंधित सर मुझे ये क्वेश्चन चाहिए, इस चीज से संबंधित है, तो आने वाली कुछ वीडियोज के अंदर वो क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिया जाता है।
तो इससे आपकी एक तो पता चल जाता है कि हाँ कैसे क्वेश्चन क्रिएट हो सकते हैं और उसको लिखने का भी तरीका आ जाता है। तो आइए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है कि NITI Aayog ने भारत में नियोजन की मूलभूत प्रकृति को रणनीति में और विकास दृष्टिकोण को जो है अप बॉटम से बॉटम अप, यानी कि जो विकास है वो ऊपर से नीचे की ओर चलता था, मगर अब क्या होगा, नीचे से ऊपर की ओर, ये चीजें बदल दी गई है ना। तो इसके बारे में बात करेंगे अच्छे से। दूसरा क्वेश्चन क्या है कि समावेशी विकास को समझाते हुए बताइए कि क्या आर्थिक विकास समावेशी विकास को सुनिश्चित कर सकता है। तो दोनों क्वेश्चन पर विस्तार से बात करते हैं, आइए देखते हैं। क्वेश्चन है कि NITI Aayog ने भारत में नियोजन की मूलभूत प्रकृति को रणनीति में, यानी कि जो योजना आयोग का जो नियोजन सिस्टम था उसको चेंज करके किसमें, रणनीति में, और विकास जो दृष्टिकोण था हमारा, हम क्या करते थे, ऊपर से नीचे की ओर चलते थे, अब जो है नीचे से ऊपर की ओर जो है हमने अपनी चीजों को चेंज किया है, अपनी रणनीति को चेंज किया है, अपने दृष्टिकोण को चेंज किया है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, NITI Aayog जो है भारत सरकार का एक प्रमुख नीति थिंक टैंक है, है ना। वो हमें क्या देता है, सलाह देता है, हर चीजों के ऊपर कार्य करता है, योजनाएं, ठीक है, हर विभाग के अंदर, ठीक है। इसकी स्थापना जो है योजना प्रक्रिया में राज्य सरकार की सक्रिय भागीदारी द्वारा सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने के उद्देश्य से की गई थी। यह जो है सहकारी, प्रतिस्पर्धी, संवाद, विजन, रणनीति, कार्य योजना आदि जैसे तरीकों के माध्यम से विकास के लिए काम करता है, जो इसे जो है तत्कालीन योजना आयोग से अलग करता है, है ना। यहां से हमें उस चीज के बारे में पता चला कि भाई एक्चुअल में ये क्यों है, क्यों लाया गया, क्या चीजें हैं, ठीक है, और क्यों ये चीजें चेंज कर दी है, है ना। क्योंकि मैं बार-बार आप लोगों के लिए बोलता हूं कि हाँ, क्वेश्चन ये डिमांड रखता है कि उसकी पृष्ठभूमि कैसी होगी। आप अपने प्रश्न में मान लीजिए हम NITI Aayog दिखा कि NITI Aayog के बारे में था कि 2015 में ये है वो है ऐसा वैसा, नहीं, क्वेश्चन की प्रॉपर डिमांड होती है कि हाँ ये क्वेश्चन है और मेरी पृष्ठभूमि ऐसी ही होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन के अंदर ये ये चीजें पूछी गई हैं। वो कैसे चीजें पूछी गई हैं हमें उस पर ध्यान देना होता है कि हाँ क्वेश्चन के अंदर ये डिमांड है तो बस वैसे ही पृष्ठभूमि हमारी होगी। क्वेश्चन कुछ अन्य तरीके का है, पृष्ठभूमि कुछ अन्य तरीके की लिख दी गई है तो अच्छा नहीं लगता। ज्यादा टेंशन लेनी नहीं है, बस चीजों को सीखते चलना है कि इस क्वेश्चन की पृष्ठभूमि कैसी होनी चाहिए, हमें जो है प्रस्तुतिकरण हमारा कैसा होना चाहिए, वो सब चीजें यहां पर होती चलेंगी। तो आइए जो पूछा गया है, क्या पूछा गया था कि भारत में नियोजन की मूलभूत प्रकृति को रणनीति में। तो फर्स्ट जो टॉपिक है, जो मान लीजिए पृष्ठभूमि हो गई है ना, फिर मुख्य भाग में क्या चीजें, कि नियोजन को मूलभूत प्रकृति रणनीति में, और दूसरा क्या कि विकास जो हमारा दृष्टिकोण है वो कैसे अब बॉटम से किसकी ओर, बॉटम से अप की ओर जो बदला है। तो दोनों ही पॉइंट पे जो है बात करेंगे, है ना, और फिर निष्कर्ष और चीजें आसानी से कवर हो जाएंगी। तो आइए कवर करते हैं। पृष्ठभूमि हो गई, अब मुख्य बात की ओर चलते हैं। उसमें किन किन के पॉइंट देखेंगे भाई, NITI Aayog का जो दृष्टिकोण है नियोजन से रणनीतिकरण, ये कैसे चीजें चेंज हुई हैं, है ना, वो सब पॉइंट हम देंगे। देखिए जब हमारे पास चीजें पॉइंट टू पॉइंट आ जाती हैं, आपने NITI Aayog के बारे में, योजना आयोग के बारे में जब चीजें हुई, उसका जो है इतिहास है, चीजें हैं, वो पढ़ा होगा। मगर जब क्वेश्चन लिखने की बारी आती है तो चीजें इतनी आसान नहीं रहती, क्योंकि एक तो उसका पैटर्न होता है कि भाई उसको एक्चुअल में डिमांड क्या है, वो हमसे क्या जानना चाहता है। जब हमें ये पता चलता है कि हाँ क्वेश्चन की डिमांड कुछ इस तरीके की है जो हमसे ये चीज जानना चाहता है, तो हमें उसी परिप्रेक्ष्य में आंसर देना होता है। मगर पढ़ाई हमें नॉर्मल तरीके से की होती है कि हाँ हमने NITI Aayog के बारे में पढ़ा है, योजना आयोग के बारे में पढ़ा है, है ना। और जब क्वेश्चन जो है मिला जुला अन्य तरीके से आता है तो वहां पर कुछ अन्य चीजें पूछी जाती हैं। हमारी तैयारी से ये चीज चाहता है कि हाँ हमारी जो तैयारी है वो कुछ अन्य तरीके से की गई हो, हमें बुक नोट से ऊपर जो है उसके बाद कुछ अन्य चीजें सीखी हो। वो क्या होता है, मान लीजिए आपने इकोनॉमिक्स के रूप में बुक पढ़ी होगी, नोट्स पढ़े होंगे, क्लासेस दी होंगी, ठीक है, उसके बाद ही आईएएस या पीसीएस की तैयारी स्टार्ट होती है। सही मायने में जब आप अपना सिलेबस कवर कर चुके होते हो, बुक पढ़ चुके होते हो, उसके बाद जो है तैयारी असली में तैयार होती है। क्यों? क्योंकि आपके पास जो चीजें मिली हैं, मान लीजिए हीरा मिला है, उसको तराशना पड़ता है, है ना, अपनी तैयारी को देखना पड़ता है, उस रूप में ढालना पड़ता है, अपने नॉलेज को उस रूप में लेके आना पड़ता है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हो, है ना। आपके पास आयरन तो है, रोड तो है, है ना, मगर आपको किसी को मारना है उससे तो क्या करना पड़ेगा, उसको उसकी धार लगानी पड़ेगी, उसको नुकीला करना पड़ेगा, है ना। क्योंकि जो आप कील नुकीली नहीं होगी तो गड़ेगी नहीं, क्योंकि आप उसको आगे सपाट है वो कैसे गाड़ोगे आप उस चीज को, है ना, कैसे ठोकोगे उसको, वो नुकीली होगी तो आसान हो जाएगा ठोकना उसको। तो आप बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं कि जब आप जो है चीजें आती हैं कि हाँ हम असल में मेरे पास नॉलेज है, मगर नॉलेज जो है मुझे इस रूप में डालनी है, पॉइंट टू पॉइंट होनी चाहिए चीजें, क्योंकि सब्जेक्ट से मेंस या प्रीलिम्स के क्वेश्चन आएंगे, है ना। जब मेंस की बात हो रही है तो मेंस के रूप में क्या है, पॉइंट्स हमारे पास होने चाहिए, तो हमारी पढ़ाई उसी तरीके से होनी चाहिए। ज्यादा टेंशन लेनी नहीं क्योंकि यहां पर सभी सब्जेक्ट कवर होंगे। बस मस्त तरीके से ऐसी कुर्सी या फिर जिस पे आप बैठते हैं वहां पर लैपटॉप या फोन जिससे भी आप क्लास देते हैं, बस ऐसे ही नॉर्मल देखना है, चीजों को समझना है कि हाँ अच्छा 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 ऐसे ऐसे प्रस्तुतिकरण ऐसे और ये पढ़वा ऐसे, पॉइंट ऐसे होंगे। वीडियो को दो तीन बार देख लोगे तो चीजें यहां पर आ जाएंगी। जब mains answer writing कर रहे होगे तो बस आसान हो जाएगा चीजें। तो आइए देखते हैं कौन कौन से पॉइंट होते हैं। ठीक है, इसने योजना आयोग के कठोर पंचवर्षीय मॉडल के बजाय क्या किया, सात साल की रणनीति और तीन साल की जो है कार्य योजना के साथ पंद्रह साल की दृष्टि जैसे दीर्घकालिक लक्ष्य जो है वो तैयार किए।
कहां पर वो चीज मॉडल था, कहां पर ये आ गया, है ना। एक पॉइंट तैयार, टेंशन नहीं लेनी, मस्ती में चलेंगे, ठीक है। बस चीजें कैसे चलनी है ये पता चल गया, अब मौज करते हुए अपने पॉइंट लेंगे और फालतू टेंशन लेंगे नहीं, ठीक है। क्योंकि भाई क्या करना है, देश की सेवा करनी है, आईएएस या पीसीएस बनना है, किसी वेंटिलेटर पे जाके जो है लेटना नहीं है कि अटैक आ गया, टेंशन ले रहे थे कि ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, इकोनॉमिक्स नहीं होगी, ये नहीं होगा, जीएस थर्ड नहीं होगा, सब होगा, हम है ना, टेंशन नहीं लेनी। आगे बढ़ते हैं। यह जो है पारिस्थितिकी से लेकर जो है प्रौद्योगिकी तक महत्वपूर्ण मामलों पर चर्चा का विस्तार करता है और उदाहरण के लिए जो है सतत हिमालय पारिस्थितिकी तंत्र जो है हैंडबुक और सभी के लिए जो है जिम्मेदार एआई आदि, है ना। आपने कोई बात बोलनी है तो एग्जाम्पल के साथ होगी तो अच्छा लगता है। जैसे कि हमने क्या किया भाई उसके दोनों के बारे में कि वो ऐसा मॉडल तैयार करता था और ये ऐसे कार्य करता है, है ना। वो चीज पता चल गई कि ये चीजें ये है और इसका एग्जाम्पल ये है, है ना। तो वो अच्छा लगता है किसको, जो आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको प्रस्तुतिकरण ये बताएगा कि हाँ इस कॉपी को पढ़ लेना चाहिए, इसको मैं अच्छे से पढ़ूंगा, देखने में अच्छा लग रहा है। तो वो प्रस्तुतिकरण की महत्ता होगी भाई हाँ मेरा प्रस्तुतिकरण अच्छा होगा तो वो क्या होगा, थोड़ा सी पॉजिटिविटी आएगी मेरे प्रति। पॉजिटिविटी आपकी छोटर मोटर गलतियों को इग्नोर कर देती है, वो इग्नोर कर देगा आपकी छोटर मोटर जो गलतियां होंगी। मगर आपने इतना गंदा प्रस्तुतिकरण किया है तो वो इग्नोर नहीं कर पाएगा। तो ये बस यही अंतर होता है। एक इंसान का प्रस्तुतिकरण बहुत अच्छा है और एक इंसान ने गंदे तरीके से प्रस्तुतिकरण किया गया है, आंसर तो लिखा है मगर गंदे तरीके से उसका प्रस्तुतिकरण है, तो वो क्या होगा, अट्रैक्टिव नहीं है, है ना, अच्छा नहीं लग रहा है देखने में। तो चलो मजबूरी है, पढ़ना पड़ेगा, तो वो थोड़ा सा बोझ लेके पढ़ता है। और जब आप किसी चीज को बोझ लेके करते हो ना तो वो क्या होता है, मजा नहीं आता। और जब मजा नहीं आता तो पहले दिमाग खड़कता रहता है कि भाई अच्छा ठीक है, ये किया हुआ, अच्छा ठीक है, हाँ ठीक तो है। और वो कुछ भी छोटी सी निगेटिव मिली तो उस पर वहीं के नंबर काटेगा, है ना। मगर आपका अच्छा है तो पॉजिटिव अच्छा लगा उसको आपको देख के, वो छोटा मोटा गलती के चलो छोटा में गलती है कोई बात नहीं, आगे अच्छा होगा, कुछ अन्य चीज अच्छा हुआ, तो वो अच्छा जानने का प्रयास करता है आपसे, है ना, कि इसने कुछ अच्छा किया होगा, वहां पर कुछ अच्छा लिखा होगा, पॉजिटिव रहता है आपकी कॉपी देख के। ये चीज सब चीजें होती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यह जो है विनिवेश और कृषि विपणन और किसान हितैषी सुधार सूचकांक आदि जैसे जो है रणनीतिक सुधारों के लिए एजेंडा तैयार कर रहा है। NITI Aayog जो है प्रभावी विकास रणनीतियां तैयार कर रहा है, जैसे कि राष्ट्रीय पोषण रणनीति, पोषण अभियान है, ये अपने पॉइंट दे दिए। कितना आसान हुआ, आपने कितना सारा पढ़ा होगा, चार पॉइंटों के अंदर चीजें कवर हो गई। कैसी कि भाई ये दृष्टिकोण का सिस्टम की क्या है, रणनीति चीजें कैसी हैं, लिख लिया। और ऐसे क्योंकि वर्डिंग की लिमिट होती है तो चीजें हो जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बात किसकी करते हैं कि जो हमारा दृष्टिकोण चेंज हुआ है, पहले ऊपर से नीचे की ओर आते थे, अब नीचे से विकास जो है ऊपर की ओर बढ़ेगा। तो वो क्या है, उसको कैसे लिखेंगे, तो आइए देखते हैं। देखिए, सहकारी संघवाद की भावनाओं से अपनी शासी परिषद के माध्यम से जो है मुख्यमंत्री, उपराज्यपाल, प्रधानमंत्री को जो हम एक मंच पर ले आए कि देखिए सारे इकट्ठे हो जाइए और यहां पे काम कीजिए। बहुत हो गया सिर में दर्द, कोई वहां पे लगा हुआ है, कोई इधर लगा हुआ है, कोई उधर लगा हुआ है। विकास होना है कंट्री का तो प्लीज कंट्री पे फोकस कीजिए और सारे इकट्ठे होकर काम कीजिए। तो इसने इकट्ठा कर दिया, ठीक है। ऐसे लिखना नहीं है, लिखना ऐसे ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नीति निर्माण में जो है व्यापक हितधारक और परामर्श योजना का मसौदा जो है तैयार करने के बाद योजना आयोग के परामर्श के दृष्टिकोण के विपरीत प्रदान करते हैं, जैसे कि एसडीजी, क्षेत्रीय परामर्श और पूर्वोत्तर के लिए जो है नीति मंच आदि। तो अपनी कुछ बात बोली कि भाई ये इस चीज को ऐसे प्रस्तुत करता है, वैसे नहीं जैसे योजना पुरानी चीजें थी वो गंदी सी है ना, ये ऐसे करता है और इसके कुछ एग्जाम्पल ये है, तो अच्छा लगता है। आगे बढ़ते हैं। यह क्षेत्रीय जो है सर्वोत्तम प्रथाओं की पहुंच बढ़ा रहा है। उदाहरण के लिए जो है जल प्रबंधन में सर्वोत्तम प्रथाओं का संग्रह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसने जो है हेलीकॉप्टर दृष्टिकोण के बजाय जमीनी, ये हेलीकॉप्टर का मतलब यहां पर यह है कि इस तरह की वर्डिंग का आप यूज करते हो ना तो थोड़ा अट्रैक्टिव होता है। इसका मतलब क्या है कि भाई ऊपर ऊपर की चीजें नहीं देख रहे हैं कि आसमान से देख रहे हैं कि जमीन पे क्या हो रहा है। भाई जमीन पे जाके देखो ना कि क्या प्रॉब्लम्स हैं। किसी इंसान के पास जाओगे, पूछोगे कि आपको क्या प्रॉब्लम्स है, है ना, तो आपको पता चलता है कि हाँ वाकई ये चीजें हैं। अब आप कमेंट नहीं करोगे, आप ये चीजें बताओगे नहीं कि हमें क्या क्या प्रॉब्लम फेस होती है, डरते रहोगे, किससे डरोगे भाई? सिलेक्शन लेने के लिए आए हो तो एक्शन लो, इधर उधर की चीजें नहीं, वहां पर ये आप उस चीज में क्यों घुसे रहते हो भाई? आपका पर्पस क्या है? पहले अपने आप से पूछो कि मेरा पर्पस है सिलेक्शन लेना, ठीक है, आईएएस बनना, पीसीएस बनना, है ना, तो मेरा टारगेट मेरे लिए क्या जरूरी है, आइए वो देखता हूं। भाई मेरे लिए ये ये चीजें जरूरी है, मुझे इस चीज पे पकड़ बनानी है, इस चीज पे हो गया। अब उस चीज पे काम कीजिए, नहीं वो अच्छा वो बुरा, ये चीज नू वो चीज ये, ऐसा नहीं वैसा नहीं। भाई जहां पर डिसीजन लेने होते हैं, आप कहीं पर पढ़ाई करने के लिए आते हो, आपके लिए क्या चीज अच्छी है क्या है वो देखो ना, अन्य चीजों में घुसे रहते हैं। तो ऐसे ये है कि हेलीकॉप्टर विजन है, कैसा कि ऊपर से देख रहे हैं चीजों को कि जमीन पे क्या हो रहा है। भाई जमीन पे जाओ, वहां पे बात करो, लोगों से प्रॉब्लम देखो, वहां पे जाओगे आंकड़े अच्छे मिलेंगे, देखेंगे भाई हाँ ये चीज ऐसे है, अच्छा अच्छा ऐसे है, तो पता चलेगी, है ना। तो आंकड़ों के आधार पर जो है प्रगति की निगरानी के लिए माप और अनुक्रमण के दृष्टिकोण को अपनाया, जैसे कि राज्य का स्वास्थ्य सूचकांक और राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक, है ना। अपनी कुछ बात रखी, उसके साथ क्या एग्जाम्पल, तो अच्छा लगेगा कि बात आपने कैसे प्रमाण के साथ आप बात करते हैं, ऐसे हवाई फायरिंग नहीं करते हैं कि अपनी बातों को कुछ अट्रैक्टिव बनाने के लिए कुछ भी लिख दिया, नहीं, आपने कुछ अट्रैक्टिव तो लिखा ही, साथ में प्रमाण भी दिए, तो मस्त होगी चीजें, है ना। बस ऐसे ही मस्त बनाती चलनी है, टेंशन नहीं। हमें क्या लेना है, आईएएस बनना, पीसीएस बनना, वहां तो नहीं जाना हॉस्पिटल में, नहीं जाना ना, तो बस बिना टेंशन के चीजें लेते चलो। अब बढ़ते हैं किसकी ओर, किसकी ओर, निष्कर्ष की ओर। ठीक है, NITI Aayog जो है एक रणनीतिक दृष्टि के साथ जो है सहकारी सीखने और कार्यान्वयन के लिए एक नए तरीकों को लाया है। नीतियों के जो है स्वतंत्र मूल्यांकन के लिए क्षमता निर्माण और इसकी परिवर्तनकारी भूमिका को गति देने के लिए पाठ्यक्रम सुधार की आवश्यकता है। जैसा कि मैं आपको बार बार बोलता हूं कि आपका निष्कर्ष हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। कुछ बताता हुआ कि हाँ ये चीज है मगर हमें इस चीज की आवश्यकता है, ये चीज हो रही है, हाँ यदि हम ये कर लेंगे तो अच्छा है, है ना, हमेशा पॉजिटिव चीजें। आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। आसानी से हमें पॉइंट मिल गए पहले क्वेश्चन के, NITI Aayog में क्या है, कैसे हैं चीजें, है ना, बस ऐसे ही इसको कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए समावेशी विकास को समझाते हुए, तो ठीक है भाई समावेशी विकास क्या होता है उसको समझाएंगे। बताइए कि क्या आर्थिक विकास समावेशी विकास को सुनिश्चित कर सकता है, यानी कि पूर्ण रूप से जो है इस चीज के लिए ठीक है, तो उसमें बात करेंगे कहां तक ठीक है वो पॉइंट देंगे, कहां तक ठीक नहीं है वो पॉइंट देंगे, और फिर निष्कर्ष, है ना। पृष्ठभूमि शुरुआत करते हैं। जिनको पृष्ठभूमि दिख रही है वो लिख रहे हैं भाई इतनी बड़ी पृष्ठभूमि, सर वर्डिंग की लिमिट होती है, आप ही तो बोल रहे थे, और इतनी पृष्ठभूमि। शांति, धैर्य, है ना, गदाधारी भीमो शांत, है ना, गुस्सा नहीं करना, मैं बताऊंगा ये किसके लिए है। देखिए हमें बात किस चीज पे करनी है, समावेशी विकास पर, उसके बारे में समझाना है, उसके बारे में बात करनी है। तो ये क्या है कि हम इस पृष्ठभूमि का भी यूज कर सकते हैं और इस पृष्ठभूमि का भी, या तो आप इसका यूज कर लीजिए या फिर इसका ऑप्शन होना चाहिए, तो ऑप्शन दे रहे हैं भाई, कैसे भी शुरुआत हो सकती है ये हम आपको बता रहे हैं। देखिए OECD के अनुसार क्या बोलता है कि समावेशी विकास वह आर्थिक विकास है जो पूरे समाज में उचित रूप से, आप ऐसे लिखेंगे ना कि भाई OECD जो है उसके अनुसार समावेशी विकास वह आर्थिक विकास है जो पूरे समाज में उचित रूप से वितरित होता है और सभी के लिए अवसर पैदा करता है। वह जो है वृद्धि, कृषि और जो है गैर कृषि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में विभिन्न सामाजिक आर्थिक समूहों में प्रति व्यक्ति आय के बीच असमानता को कम करती है। ठीक है, एक ये तरीका हुआ। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने जो है समावेशी विकास को उस प्रक्रिया और परिणाम के रूप में जो है परिभाषित किया है जहां लोगों के सभी समूहों ने विकास में भाग लिया और इससे समान रूप से जो है लाभान्वित हुए। समावेशी विकास का परिणाम जो है व्यक्तिगत असमानता और समूह असमानताओं में कमी है। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, वैसे भी, दोनों ही बात ये चीजें अच्छे से बता रहा है कि समावेशी विकास का एक्चुअल में क्या चीजें हैं, है ना, उसके बारे में वो समझ में भी आ रही है, उसकी उसमें डेफिनेशन भी है, वो क्या चीज है उसके बारे में बात हो रही है दोनों में ही। तो आपको जो अच्छा लगे, जो जहां सुटेबल बैठे वो कर दीजिएगा।
ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, जो चीजें हमसे पूछी गई हैं उसके बारे में बात करते हैं। वो क्या है कि क्या आर्थिक विकास समावेशी विकास को सुनिश्चित कर सकता है, तो वो कहां तक कर सकता है, यानी उसने क्या क्या किया है, तो वो क्या क्या चीजें, वो कौन कौन से पॉइंट हैं वो देंगे। फिर वो चीज अपर्याप्त है, वो कैसे है, वो पॉइंट देंगे। तो हमारा काम तो यही है ना, तो फिर निष्कर्ष पे चलेंगे, क्योंकि आप हो आईएएस, क्या मेरे लिए जरूरी है ये चीज आपने देखना चाहिए। किसी को देखते ही आप किसी से वो तो नहीं हो जाओगे भाई भावनाओं में कोई इंसान ने आपके साथ आया, आप ड्यूटी पे हो, आपका पागल बना दिया कि यार ये चीजें हैं, ऐसे ऐसे है, ऐसे ऐसे, और आपने देखा कि हाँ अच्छा लग रहा है, है ना, तो चलो ठीक होगा। और कोई इंसान बेचारा उतना चीज नहीं है, वो चीज अच्छी नहीं दिख रही है, मगर वो आपके लिए बहुत बेहतरीन है, वो आया, वो अच्छे से पता, मगर नहीं। तो प्लीज पहला डिसीजन मेकिंग यहीं से स्टार्ट होते हैं कि क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, देखिए समावेशी विकास में शामिल है, तो क्या क्या चीजें शामिल है ये भी तो पता होना चाहिए, है ना। भाई हमें पृष्ठभूमि देख ली, आप उस चीज के अंदर क्या क्या चीजें शामिल है और फिर क्या वो पॉइंट्स कि भाई है कि नहीं है, उस चीज के बारे में बात करेंगे। तो समावेशी विकास का एक्चुअल में चीजें क्या है, क्या बात है, क्या क्या के अंदर शामिल होता है, पहले इसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, ठीक है, सामाजिक न्याय की बात करें तो जाति और लिंग की बाधाओं पर जो है काबू पाने के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिलाएं, ट्रांसजेंडर आदि जैसे जो है ऐतिहासिक रूप से हाशिए के वर्गों को विकास, ठीक है, इन वर्गों का क्या होगा, इन वर्गों का विकास हो, जिसको जो भी प्रॉब्लम्स है, जहां पर भी बाधाएं हैं, सब दूर हो। तो सामाजिक न्याय वो चीज होनी चाहिए। पॉइंट क्या आ गया, सामाजिक न्याय की भाई हाँ, और उसके बारे में हमें अच्छे से बता दिया, एक दो लाइन के अंदर अच्छे से चीजें हो गई। आगे क्या है, तकनीकी प्रगति, अधिक प्रतिस्पर्धी कृषि, शिक्षा में जो है अनुकूल शिक्षा, दूरदराज के क्षेत्रों में जो है टेली स्वास्थ्य सेवाएं और ई और जो है एम गवर्नेंस के माध्यम से तेज सार्वजनिक सेवाएं। तो ये पॉइंट हो गया कि हाँ भाई ये चीज है, ऐसे ऐसे है, है ना। वित्तीय समावेशन की बात करें तो वित्तीय सेवाओं तक जो है सस्ती पहुंच और सामाजिक गतिशीलता और वित्तीय जो है सशक्तिकरण की सक्षम बनाता है। तो अपना पॉइंट हो गया, वो तीन पॉइंट हो गए, इनके अंदर क्या क्या चीजें शामिल हैं, कैसे होती हैं। कौशल विकास की बात करें तो जनसांख्यिकी लाभांश को जो है बढ़ाने के लिए कौशल विकास पर ध्यान देता है। तो जब सारी चीजें ये होनी चाहिए, है ना, इस तरह से हम इस चीज को समझ सकते हैं कि भाई हम बात करेंगे सामाजिक न्याय की, तकनीकी प्रगति की, ठीक है, वित्तीय समावेशन की, कौशल विकास की। और उसके सामने आप ये सोच देखिएगा कि जब आप कॉपी चेक कर रहे हो, मान लीजिए आप खुद ही देखिए, जब कॉपी चेक आप कर रहे हो और आप बात कर रहे हो कि भाई समावेशी विकास को समझाइए, प्रश्न में लिख दी, उस चीज के बारे में बात कर ली और फिर उसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीजें शामिल होती हैं, और वहां पर स्पष्ट नजर आ रहा है कि भाई जिसने सामाजिक न्याय के बारे में बात की है उसकी चीज के बारे में एक दो अंदर में समझा दिया है, तकनीकी प्रगति की बात करी है एक दो लाइन के अंदर वो भी बात रख दी है, वित्तीय समावेशन की बात की है, कौशल विकास की बात की है, है ना। तो वो आपकी बातें उसको स्पष्ट और आसान रूप से समझ में आ रही हैं, जो कि इंपॉर्टेंट होता है।
आपका प्रस्तुतिकरण भी अच्छा है, आपका एक प्रभाव भी अच्छा है, और आपका क्या है, आपकी चीजें बहुत ही अच्छी चीजें नजर आ रही हैं। देखते हुए पता चल रहा है कि इसने सब चीजें इंक्लूड की हैं, ना ही फालतू का ज्ञान फैला है और ना ही चीजों को छोड़ा है। आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट क्या कि आर्थिक विकास में समावेशी विकास का निर्माण करता है, तो वो कौन कौन से पॉइंट होंगे और कहां पर निर्माण नहीं हो पाता है वो पॉइंट होंगे। ठीक है, आर्थिक विकास जो है महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करता है। उदाहरण के लिए जो है आईटी, कपड़ा और मोबाइल विनिर्माण क्षेत्र में। ठीक है, आगे बात करते हैं कि वो पॉइंट है उसके अंदर वो शामिल है, सामाजिक न्याय की बात हम जब करते हैं। ठीक है, आर्थिक विकास में जो है शहरीकरण होता है जो जाति, लिंग और पारंपरिक सामाजिक जो है अक्षमताओं पर काबू पाता है। उदाहरण के लिए जो है सापेक्ष गुमनामी और आर्थिक विचार इसे जो है बाहर करना मुश्किल बनाते हैं। समझ में आ रहा है? अगला पॉइंट बात करते हैं, रोजगार प्रधान क्षेत्र जो है गरीबों के लिए जो है आजीविका के अवसर बढ़ाते हैं। औपचारिक क्षेत्र का जो है रोजगार कौशल गतिशीलता पैदा करता है और जो उत्पादकता, आय, बचत और मानव पूंजी में जो है वृद्धि के लिए एक अच्छे चक्र का सक्षम बनाता है। जो बात कौशल की हो रही है उस पॉइंट है जो उसके अंदर शामिल है उनके बारे में यहाँ बात हो रही है कि वो किन की चीजों पर काम करता है। ठीक है, यह एक अधिक राजकोषीय संसाधनों के माध्यम से जो है कल्याण के लिए राज्य क्षमताओं में सुधार करता है। स्वास्थ्य जो है संकेतों को जैसे कि आईएमआर, एमएमआर, जन्म के समय जो है जीवन प्रत्याशा आदि में सुधार होता है। उदाहरण की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ की भारत स्वास्थ्य प्रणाली समीक्षा रिपोर्ट के अनुसार भारत में जीवन प्रत्याशा जो है कितना, एक टाइम पीरियड है कब, 1970 का, वो क्या है 47.7। ठीक है, कौन से वर्ष के अंदर, 1970 की ये बात कर रहा है। ठीक है, 1970 में ये चीज है और ये बढ़कर जो है 69.6 वर्ष कौन सा, वो 2020। याद रहता है ठीक है, नहीं याद रहता कोई बात नहीं, किस चीज का परसेंटेज का यूज कर लीजिएगा। ठीक है, वो चीज याद रहती है तो कोई बात नहीं, एग्जाम्पल भी यूज मत करिएगा। एक दो तीन देखिए, आप मान लीजिए चार पॉइंट दिए, मैं हर चीज आपको बताने का प्रयास करता हूं। मान लीजिए आपको भाई चार पॉइंट आपने दिए हैं, तीन के आपके एग्जाम्पल याद हैं, आपने अच्छे से पढ़ाई की है, बार बार वीडियो को देखा है, एक की याद नहीं रही तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इतनी भी टेंशन अटैक लेने वाली बात नहीं है। ठीक है कि भाई भाई याद नहीं रहा था ऐसा होगा, कुछ नहीं, कोई बात नहीं, एक या दो में याद नहीं रहते हैं, प्रयास कीजिए कि हर में लिखे मगर एक आधे में याद नहीं रहता तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसको लास्ट में यूज कर लीजिएगा। ठीक है, लास्ट में उसको यूज कर लेगा या कहीं बीच में यूज कर दीजिएगा, बस शुरुआत में यूज मत कीजिएगा उस चीज का। जब मान लीजिए आप कोई पॉइंट लिख रहे हो, मान लीजिए आपने इस चीज का इस्तेमाल किया कि भाई हम निर्माण की बात करें तो वो पॉइंट जिसका आपको लग रहा है कि मेरे एग्जाम्पल उसके याद नहीं है, बस का शुरुआत में इस्तेमाल मत कीजिएगा, यानी कि यहां पर यहां पर इस्तेमाल उसका नहीं कीजिएगा, लास्ट में यहां पर मान लीजिए तीसरे पॉइंट में उसका इस्तेमाल कर लीजिए, है ना। उसमें क्या है कि वो बीच में थोड़ा सा कभी बार नहीं क्या करता है एग्जामिनर की एक या दो पॉइंट देखता है, उसको अंदाजे देखता है कि हाँ उसने सारे पॉइंटों का यूज किया है, ठीक है, है ना, समझ रहे हो बात। आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं समावेशी विकास के लिए जो है अकेले आर्थिक विकास पर्याप्त नहीं है, तो वो कैसे कैसे नहीं है उसके पॉइंट देखते हैं। देखिए, समान आय वितरण एक चुनौती बना हुआ है। जो है ऑक्सफैम की रिपोर्ट के अनुसार जो है भारत के एक प्रतिशत सबसे अमीर के पास जो है सत्तर प्रतिशत, यानी कि एक प्रतिशत के पास ही सारा धन है। यहाँ पर बाकी सबको प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, वो सारी संपत्ति लेके बैठे हैं अकेले, वो मजे ले रहे हैं, बाकी पब्लिक भूख से मर रही है, परेशान हो रही है, कोई बेचारा रोजगार के लिए यहाँ पर टेंशन बनी हुई है, लोग बाकी एक एग्जाम के सिस्टम के अटैक ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहां पर वो इतने प्रेशर में है कि डिसीजन भी अच्छे नहीं ले पाते हैं, किस चीज में भावनाओं में बह जाते हैं। वो आते हैं बेचारे पढ़ाई करने के लिए, बहते हैं किसी अन्य चीजों के अंदर, उनको लगता है शायद ये भी पढ़ाई है, मुझे प्रॉब्लम्स हो रही है। समझ रहे हो मैं कहां बात कर रहा हूं? तो प्लीज समझते चलिए, आगे बढ़ते हैं। देखिए, जॉबलेस ग्रोथ जो है, यानी जिसके पास जॉब नहीं है, यदि आपके युवाओं के पास जॉब नहीं है तो क्या होगा? पर्सनल रोजगार, समझ रहे हो? अति जो है तनावग्रस्त कृषि क्षेत्रीय असंतुलन आदि जैसे मुद्दे जो है पैदा करती है। उदाहरण के लिए जो है सीएमई के अनुसार आप किसी प्रॉपर रिपोर्ट किसी के बारे में बात करोगे तो ही आपकी बात जो है प्रमाणिक लगती है। अप्रैल दो हज़ार बाईस में जो है बेरोजगारी दर जो कितना सेवन पॉइंट एट थ्री प्रतिशत थी, है ना। अपनी एक पॉइंट रखिए भाई, हमें बात कर रहे हैं तो प्रॉपर कोई अपनी पॉइंट रख दिया तो वो अच्छा होता है। आगे बात करते हैं, स्वचालन जो है तकनीकी परिवर्तनों के कारण जो है विकास को रोजगार लोच कम हो रही है। उदाहरण के लिए जो है एक टन स्टील के उत्पादन में जो है दो दशक पहले की तुलना में आज बहुत कम श्रमिकों की आवश्यकता होती है। मशीनें काम कर रही हैं, अन्य चीजों में काम हो रहा है, तो लोग बाहर निकल रहे हैं, जिससे बेरोजगारी और अन्य फैल रही है, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। तो आर्थिक विकास कैसे हुआ, सब चीजों को चीजें असमानता वाली बात कैसे हुई, समावेशी विकास में चीजें कैसे हुई? भाई चीजें तो बढ़ रही है, प्रोडक्शन तो बढ़ रहा है, है ना, विकास तो हो रहा है, मगर समावेशी विकास नहीं, तो वो कैसे उसके लिए पर्याप्त नहीं है, ये चीज हमें दर्शा रही है, है ना। ये पॉइंट क्लियर हो रहे हैं। और अब आएगी वर्डिंग की बात, तो मान लीजिए आप पांच नहीं तो चार दे लीजिए, उससे भी कम वर्ड है तो तीन ही दे लीजिए, समझ रहे हो। बस अपने हाथ में तो होती है आपके पास पॉइंट, अपनी जो पढ़ाई है, अपनी जो नॉलेज है, ऐसे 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 बस खानों से में फिट हुई मिलनी होनी चाहिए, ताकि क्वेश्चन सामने आए और दाग दो कि ये पॉइंट है, ऐसे है, ऐसे है, लीजिए, है ना। जाति, लिंग, धर्म आदि जैसे जो है समावेश के लिए सामाजिक बाधाओं को पर्याप्त रूप से जो है संबोधित नहीं किया गया है, है ना। प्रॉब्लम्स हैं कि आज भी जो महिलाओं के पास रोजगार है वो पुरुषों के मुकाबले एक तिहाई है, आज भी चीजें हैं, है ना, वो अठारह परसेंट के आसपास ही है और वो पचपन परसेंट के आसपास है। तो क्या होती है भाई, एक तिहाई के आसपास चीजें आ जाती हैं, तो प्रॉब्लम्स है। एग्जाम्पल यूज। आगे बात करते हैं, केवल आर्थिक विकास से जो है शिक्षा, स्वास्थ्य आदि जो है सार्वजनिक वस्तुएं उपलब्ध नहीं हो सकती। उदाहरण के लिए जो है भारत में अभी भी तीन सौ चार मिलियन से अधिक जो है निरक्षर हैं। तो अपने पॉइंट हो गए। अब बात करते हैं निष्कर्ष पर। समावेशी विकास को पूरी तरह से जो है केवल आर्थिक विकास से नहीं जोड़ा जा सकता। सार्वजनिक वस्तुओं के जो है प्रावधान और हाशिए के वर्गों के लिए जो है सकारात्मक कार्रवाई के लिए राज्य की कल्याणकारी भूमिका आवश्यक है। स्वतंत्रता, गरिमा और समानता पर आधारित विकास की हमें आवश्यकता है। तो जो निष्कर्ष है वो हमेशा पॉजिटिव, ठीक है। तो प्लीज वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि अन्य लोगों का बेनिफिट हो सके। प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हम आपसे बार-बार रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट करिए। जब आप कमेंट करते हैं तो हमें अच्छा लगता है। प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और प्लीज इस चैनल को फैला दीजिए ताकि अन्य लोगों की हेल्प हो सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।